तो आज हम फिर मिलते हैं दिल की बातें लेकर। आपको कितना भी ज्ञान हो, परंतु अपने दिल के बारे में ज्ञान, दिल की देखभाल और कैसे पहचाने कि क्या लक्षण है एंजाइना और हार्टअटैक के, यह ज्ञान बहुत जरूरी है, क्योंकि सर्वाइवल फर्स्ट, आपको सर्वाइव करना है तो सबसे जरूरी है कि आपका दिल धड़कता रहे। तो कैसे पहचानेंगे कि सीने में दर्द हुआ तो ये दर्द कोई मामूली कारण से है, मांसपेशी का दर्द है या एसिडिटी का, गैस का, या ये कोई गंभीर समस्या है जैसे एंजाइना या हार्टअटैक। तो एंजाइना के बारे में मैं पहले बताती हूँ। एंजाइना ऐसे पहचानेंगे, ध्यान से सुनिएगा, एंजाइना को पहचानना चाहिए अपने लिए और या आपके प्रेजेंस में, आपकी उपस्थिति में किसी और को एंजाइना हो, आपके किसी बुजुर्ग को, पेरेंट्स को, फ्रेंड्स को, किसी को भी हो, तो आप पहचान लें कि एंजाइना हो और इमीडिएटली तुरंत तत्परता से उसकी मदद कर सकें। तो एंजाइना का जो दर्द होता है अधिकतर सेंटर ऑफ चेस्ट में होगा, सीने के बीचों बीच होगा और यह एक भारीपन सा होगा, ये दबाव होगा, एक मरोड़ सा होगा और ये बहुत ज्यादा तीव्र होगा, लगेगा कि बहुत कोई भारी वजन रख दिया सीने के ऊपर। यह दर्द जो ये वजन जैसा होगा, ये आपको अपने बाएं हाथ में भी महसूस हो सकता है या ट्रैवल कर सकता है, रेडिएट कर सकता है, दोनों हाथों में भी आ सकता है, ऊपर भी जा सकता है और गर्दन में भी चोकिंग हो सकती है, गले के अंदर। चोकिंग माने आपको घुटन जैसी लग सकती है और लगेगा कोई गर्दन भी कस रहा है। ये जौ में भी आ सकता है, दांत का दर्द भी हो सकता है, जबड़े में भी दर्द ये आ सकता है। ये दर्द जो दबाव भारीपन जैसा है, ये एक खाली एक प्रेशर या कुछ एटिपिकल भी हो सकता है। एटिपिकल माने पूरे लक्षण एंजाइना जैसे नहीं होंगे, उसको एटिपिकल पेन कहते हैं। तो एटिपिकल में ये भी हो सकता है कि आपको पूरे सीने में कोई दर्द हो, कम से कम एक मुट्ठी भर के एक फिस्ट से ज़्यादा एरिया का, लेकिन आप समझ नहीं पा रहे हैं क्या हो रहा है, बस कुछ डिस्कम्फर्ट है, कुछ उलझन है, कुछ परेशानी है जो आपको सीने में लग रही है, परंतु आप उसको ये नहीं बता पा रहे कि हाँ ये दर्द है या किस तरह का दर्द है। तो ये जो दर्द है ये होता है एंजाइना। और इसके क्या लक्षण होता है? ये कुछ आप एग्जर्शन करते हैं, मेहनत करते हैं, या कोई आपको बुरी खबर, स्ट्रेस, टेंशन हुआ, या कोई आप कुछ पढ़ रहे हैं और कुछ ऐसी चीज़ आपने पढ़ी या देखी, या आप टीवी देख रहे हैं या पिक्चर देख रहे हैं, या कोई और तरह का आपकी ट्रेन छूटी जा रही है, आप स्टेशन में हैं, सुबह सुबह उठे, कुछ अच्छा नहीं फील हो रहा, तुरंत उठ के आप बाथरूम गए, तुरंत एग्जर्शन हुआ, या आप घर से बाहर निकले, एकदम ठंडी हवा लगी, ठंड का दिन है, कानों में और चेहरे पे और तुरंत ठंडी हवा आई, तो आपको ये सीने का दर्द एंजाइना शुरू हो सकता है। तो आएगा एग्जर्शन में, लेकिन आप जब रेस्ट करेंगे, ये मुश्किल से तीन से आठ मिनट रहेगा, उससे कम नहीं। ऐसा नहीं एकदम चिलकन हुआ गया, तीन से आठ मिनट का दर्द आठ दस मिनट से ज्यादा भी नहीं होगा। तो ये इतने में दर्द होगा, लेकिन जब आप आराम करेंगे, जो भी कर रहे हैं छोड़ देंगे, रेस्ट करेंगे, गहरी गहरी सांस ले लेंगे, कुछ सोच लेंगे, कुछ और कोई स्ट्रेस टेंशन की बात थी, आपका माइंड जैसे डाइवर्ट हुआ, या अपने आप को संभाला आपने, या कोई चिंतन किया, थोड़ा सा मेडिटेट किया, तो आपको ये दर्द से टोटल आराम मिल जाएगा, एंजाइना ठीक हो जाएगा। So relieved on rest brought by exertion. तनाव से शुरू होगा, चाहे वो मानसिक हो, शारीरिक तनाव हो, कोई उलझन हो, और खत्म होगा आराम से। तो जब आप आराम करेंगे तो ये दर्द खत्म हो जाएगा। ये है एंजाइना। और इसके लक्षण ये होते हैं, अगर आपके पास सॉर्बिट्रेट एंजिसिड की गोली है जो चूसी जाती है जीभ के नीचे रख के, तो उसको लेते आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट, ग्लिसरील ट्राइनाइट्रेट, जीभ के नीचे रख के चूसने से ये दर्द गायब हो जाए। ये भी एक लक्षण होता है कि ये एंजाइना ही था, यदि आपके पास ऐसी दवा है तो। लेकिन श्योर लक्षण नहीं है, क्योंकि कई तरह के दर्द सॉर्बिट्रेट या एंजिसिड लेने से चले जाते हैं। इसके अलावा अगर ये दर्द बहुत देर चलता रहे, आठ दस मिनट के बाद भी चलता रहे, बहुत तेज दर्द हो, यह दर्द ऐसा होता है कि आपको लगेगा कि अब मैं बचूंगा नहीं, और मुंह से मरीज के ये निकलता अब मैं नहीं बचूंगा, हाय राम, उसके मुंह से कुछ ना कुछ ऐसे नाम निकलेगा, माँ बचाओ, कुछ ऐसा निकलेगा कि बचाओ। तो जब इस तरह की आवाज निकले तो इसका मतलब बहुत सीवियर दर्द है, और एक उसको आभास हो जाता है मरने का, उसको अपना डेथ दिखाई देने लगता है। तो ये होता है मायोकार्डियल इंफार्क्शन या हार्टअटैक। और ये दर्द पंद्रह मिनट से पूरे तीस मिनट भी चल सकता है, और ये वर्स्ट काइंड ऑफ पेन होता है। इससे बुरा दर्द कोई नहीं होता। जो ये दर्द एक्सपीरियंस करता है हार्टअटैक का, वो शायद सबसे बुरा दर्द होता है, और मरीज जो है छटपटा भी नहीं पाता, क्योंकि वो बस अपना ऐसे सीना पकड़ के और बैठ जाता है। ये दर्द इतना तीव्र होता है कि उसको उल्टी भी आ सकती है, उसकी टट्टी पेशाब भी छूट सकती है, और वो जमीन पर भी गिर सकता है, इतना तेज दर्द होता है। पर बेहोशी नहीं आती। जो बेहोशी वाला अटैक होता है, स्ट्रोक होता है, वो ब्रेन अटैक होता है, वो अलग चीज है।
इसमें मरीज बेहोश नहीं होता, इसीलिए वो पूरा पूरा दर्द पूरे ड्यूरेशन का महसूस करता है। तो एंजाइना से ज़्यादा देर चलता है। अगर उसको आप हार्ट की कोई दवा आइसोसॉर्बाइड, सॉर्बिट्रेट, एंजिसेट कुछ दे भी देंगे, मुंह में रख भी देंगे, उसका पेन रिलीव नहीं होता जब तक कि पूरा प्रोसेस इन्फार्क्शन का या सेल डेथ का या हार्ट का मसल का एक पार्ट का जब तक ख़त्म ना हो जाए, डेथ ना हो जाए, तब तक ये दर्द उसको चलता रहता है। ये भी रिवर्सिबल होता है क्योंकि कभी-कभी ये जो एकदम इस्कीमिया हो गया एक हार्ट के एक हिस्से का, इस्कीमिया माने lack of blood supply stop भी हो गई, तब भी वो रिस्टोर की जा सकती है आजकल के मॉडर्न प्रोसीजर से, प्राइमरी पीटीसीए, प्राइमरी एंजियोप्लास्टी से और थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी देकर तुरंत ये भी रिवर्स किया जा सकता है। और हार्टअटैक में आपका ये जो मसल है ये भी इसमें वापस ब्लड सप्लाई रिस्टोर करके, ब्लड सप्लाई का खून का संचालन शुरू करके इसको भी रोका थामा जा सकता है और पूरी तरह से इससे बचा जा सकता है इस हार्टअटैक से। तो ये होता है हार्टअटैक। हार्टअटैक और एंजाइना या मायोकार्डियल इंफार्क्शन और एंजाइना दोनों ही एक्सर्शन पे आते हैं ज़्यादातर या सवेरे के टाइम आते हैं। थोड़ा सर्केडियन रिदम होता है, मतलब सुबह के टाइम होता है ज़्यादा, और दोनों स्ट्रेस एक्सर्शन से होते हैं। कभी-कभी रेस्ट पे भी हो सकता है, लेकिन रेस्ट पे ये कम ही होता है। एंजाइना एक तरह का होता है, प्रिंज़मेटल एंजाइना रेस्ट पे भी होता है स्पाज्म के कारण, वो रेस्ट में भी हो सकता है। और असल में तो ये angina heart attack atypical type के होते हैं जो किसी भी रूप में होने लगते हैं। कभी-कभी खाली दर्द तो कम हुआ लेकिन खाली सांस उखड़ जाती है या बहुत उलझन होती है, डिस्कम्फर्ट होता है, बहुत ज़्यादा वीकनेस लगती है और ब्लड प्रेशर एकदम गिर जाता है, तब भी हार्टअटैक का ये भी लक्षण होता है। कार्डियक आउटपुट जो हार्ट से ब्लड इजेक्शन है वो बिल्कुल रुक जाता है, तो ये भी एक तरह का हार्टअटैक का लक्षण होता है। और कुछ एंजाइना इक्विवेलेंट्स भी होते हैं, चलने में सांस फूलने लग जाए या कुछ अजीब से उलझन हो, एंजाइना इक्विवेलेंट्स भी होते हैं जो एंजाइना क्लियर कट पेन नहीं होते, परंतु होते वो ब्लड सप्लाई की कमी से हैं, हार्ट की सप्लाई की कमी से। तो ये हुआ एंजाइना और heart attack. Angina heart attack में दोनों में पसीना भी आ सकता है, बहुत डायोफोरेसिस, खास करके हार्टअटैक होता है, इतना पसीना छूटेगा, इतनी उलझन होगी और मरीज पता नहीं उस टाइम पता क्या हो रहा है, खाली अपना हाथ बढ़ाता है, हो सकता है कि कुछ दवाई लेना चाह रहा हो जो उसको पता है जीभ के नीचे चूस ले तो ठीक हो जाए। इसीलिए कहा जाता है कि ये इस तरह की लाइफ सेविंग दवा जो भी हार्ट के मरीज हैं उनमें कोई भी लक्षण है तो ये एंजिसेड, सॉर्बिट्रेट, आइसोर्डिल इस तरह की दवा अपनी जेब में रखे, पास में रखे और जरा सा दर्द शुरू हुआ नहीं कि ये निकाल के अपने जीभ के नीचे चूस ले तो हार्टअटैक से बचेगा, एंजाइना रिलीफ होगा और अस्पताल जाना, आईसीयू जाने से भी वो बच जाएगा, कोई सीरियस इवेंट से बच जाएगा, यानी मौत से भी बच जाएगा। इसलिए ये इमरजेंसी दवाएं और एस्प्रिन भी अपने पास रखनी चाहिए। अगर दो गोली एस्प्रिन भी खा लिया जाए तो हार्टअटैक बच जाता है और करीब तीन से लेकर ग्यारह एक हज़ार केस में बचाया जा सकता है सिर्फ एस्प्रिन से। और क्लोपिडोग्रेल भी एक दवा आती है और ये आइसोसॉर्बाइड से या ग्लिसरिल ट्राइनाइट्रेट से ये बचा जा सकता है। तो ये भी मैं आपको बचाव के तरीके धीरे धीरे बताऊंगी सब्सिक्वेंट ये वीडियोस में, पर अभी आप ये रिवाइज करिए और याद रखिए कि एंजाइना क्या है और हार्टअटैक क्या है। और बहुत तरह के सीने के दर्द होते हैं जिसमें कि कभी-कभी ये डिफ्रेंशिएट करना, मस्कुलर पेन भी डिफ्रेंशिएट करना मुश्किल होता है, लेकिन ज़्यादातर जैसे पिन प्रिक वाला सुई की चुभन है या कुछ गुदगुदी सी हो या एक पॉइंट हो, मैंने बताया एक फिस्ट भर के एरिया ना हो, बहुत कम जगह हो, मरीज उंगली से बता पाए कि यहाँ दर्द है, यहाँ दर्द है, यहाँ है, तो वो ज़्यादातर एंजाइना या हार्ट का पेन नहीं होता। और या फिर वो सर से शुरू हो, सर में दर्द हो, दांत में हो, या बहुत नीचे पेट फूले, पेट में जलन के साथ हो, ऊपर आए और वो एसिडिटी जैसे रिगर्ज होता है, ऊपर की तरफ जलन आए, फिर उसके सीने में सिकुड़न जैसी होने लगती है, वो ज़्यादातर हार्ट का दर्द नहीं होता है। और या फिर कोई मरीज जो है वो इधर उधर उछलने लगे और लौटने लगे या बेहोश हो जाए या वो चिल्लाए और चीखे कि मुझे बहुत दर्द हो रहा है, तो ऐसा नहीं होता है। एंजाइना हार्टअटैक का मरीज इस तरह चीखता चिल्लाता रोना रोता नहीं है, उसमें फूट फूट कर रो रहा है। ज़्यादातर ये नॉन कार्डियक हिस्टेरिकल पेन वगैरह होते हैं या और कुछ तरह के पेट के भी दर्द बहुत सीवियर होते हैं, जब गैस वैस के ऑब्स्ट्रक्शन के, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन के या परफोरेशन के, तब इस तरह का दर्द हो सकता है और भी वजह हो सकते हैं। पर ज़्यादातर हार्ट का दर्द जैसा एंजाइना जैसा मैंने बताया वही होता है। लेकिन कोई भी सीने का दर्द को जरूर इवैल्यूएट करना चाहिए, क्योंकि फिर भी नहीं कहा जा सकता कि कौन सा सीने का दर्द सीरियस है, हार्ट के सर्कुलेशन कॉम्प्रोमाइज्ड है, हार्ट के सर्कुलेशन रुक रहा है, इम्पेंडिंग हार्टअटैक है या डेथ है। इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अपने जितने चित परिचित हैं उन लोगों को दिखाइएगा और हमारे वीडियोस को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको सिक्वेंशियल वे में आपको ज्ञान आए, नॉलेज आए। ये जरूरी है आपकी ज़िंदगी के लिए, ये ज्ञान बहुत ज़रूरी है एक कॉमन मैन लेमैन के लिए भी। धन्यवाद।